हमारी पार्ठी जन्ता दल युनाइटेड भार्ती जन्ता पार्ठी संसद्य दल के निता आदर निये स्री नरेंदर मोदी जी को भारत के प्रधान मंत्री पद के लिए समर्थन देती है और ये बहुती खुसी की बात है दस साल से ये प्रधान मंत्री है और फिर प्रधान मंत्री होने जा रहे है और इन्होंने पूरे देश की सेवा की अब पूरा भरोसा है कि जो कुछ भी बचा है अगली बार ये सब पूरा कर देंगे और जो भी हर राज्य का है और हम लोग पूरे तौर पर सब दिन इनके साथ रहेंगे और पूरे तौर पर जो कुछ भी है आज जिस तरह से भी ये करेंगे बहुत अच्छा है और आप जान लिजे कि कुछ लोग हम लोगो तो अब लगता है कि अगली बार जो आप आईएगा न तो इस बार हम देखे है कि कुछ इधर उधर कुछ जीत गया है अगली बार सब हारेगा हमको पुरा भरोता है ये सब बिना मतलब का बात बोल बोल करके बिना मतलब का बात बोल बोल करके क्या किया है और ये सब कोई काम किया है उन लोगों ने आज तक कोई काम नहीं किया है देश की कोई सेवा नहीं किया है लेकिन आपने इतनी सेवा किया है और उसके बाद इस तरह से हुआ है तब उस बार फिर जो मौका मिला है तो इस मौका के बाद आगे अब उन लोगों के लिए कोई कुण जाइस नहीं रहेगा वो सब खतम हो अब यहार आदेश बहुत आगे बढ़ेगा अब यहार वहार का भी तो सब काम होई जाएगा जो कुछ भी बचा हुआ है उसको ही करतेगे सबसे पुराना ही राका है तो इसलिए हम लोग तो पूरे तोर पर हर तरह से जो आप चाहिएगा उस काम के लिए हम लोग लगे रहेंगे और ब पूरे तो कितना आगे बढ़ाएंगे यही हम लोग को कहना है अब मेरा आग्रह यही है कि जल्दी से जल्दी आपका काम सुरू हो जाए सपतगरन हो जाए अब आप एतवार को करने वाले हैं तो हम तो चाहते थे कि आजो हो जाता तो अच्छा था लेकिन आपके जब इच है तो बहुत अच्छा है और बहुत अच्छा रहेगा अब इस बार हम लोगों का इससे बड़ी खुसी होगी और पूरे देश में इसका बहुत जादे फाइदा है इधर उधर कोई करना चाहता उसको कोई लाव नहीं है तिसलिए मैं आपका अभिनंदन करता हूं और आप के नित्रत में सब लोग काम करेंगे सब लोग चलेंगे इनी सब लोग के साथ और आप सब लोग इतना खुसी हैं सब पार्टी के लोग मैं उनका भी अभिनंदन करता हूं और यही कहूंगा कि हम सब लोग इनके साथ रहेंगे और एक साथ हो करके जो कुछ भी करेंगे इन मैं एंडिये के हमारे संबाने साथ ही शिरसेना के हमारे नेता और महराष्ट के मुख्य मंतरी श्री एकनाथ शिंदेजी से अग्रह करूँगा कि वो भी प्रस्ताव का नुमोदन करें प्रस्ताव भ्रस्तावी का ठाज्व